हेलो दोस्तों, welcome to our channel AJ medicines. मेरा नाम है अजीत और आज मैं आप लोगों के सामने एक नई वीडियो के साथ फिर से हाजिर हूँ। आज मैं आपको बताऊंगा दोस्तों, जिन लोगों को Running करते वक्त बहुत ज़्यादा पैरों में दर्द होता है या फिर किसी की बहुत ज़्यादा सांसें फूलने लगती हैं, आजकल भर्ती चल रही हैं तो फिजिकल की लोग तैयारी कर रहे हैं, उस कंडीशन में आपको किस तरीके से ये वीडियो हेल्पफुल होगी मैं आगे आपको बताऊंगा। तो अगर आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को कर लो सब्सक्राइब, वीडियो कर लो लाइक, क्योंकि दोस्तों मैं हमेशा मेडिसिन से रिलेटेड जानकारी इस चैनल पे लेके आता हूं। तो बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर दीजिए, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो वो आप तक नोटिफिकेशन के थ्रू जल्द पहुंच जाए। तो चलिए देर ना करके हम वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जो लड़कियां या फिर लड़के फिजिकल की तैयारी कर रहे हैं उन लोगों को कुछ प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ रहा है, जैसे कि उनके पैरों में दर्द या फिर घुटनों में दर्द या फिर दौड़ने पर थोड़ा सा दौड़ने पर ही सांस फूलने लग रही है। तो ये वीडियो उन्हीं के लिए है। मेरे पास काफ़ी ऐसे कमेंट्स आए थे कि सर हम थोड़ा सा दौड़ते हैं तो हमारी सांस फूलने लगती है, हमारा फिजिकल इतने दिन रह गए हैं। और काफ़ी लोगों का ऐसा भी कमेंट आता है कि सर हम थोड़ा सा भी दौड़ते तो हमारे पैरों में दर्द होने लगता है, घुटनों में दर्द होने लगता है। काफ़ी लोग दौड़ने के बाद उनके मांसपेशियों में बहुत ज़्यादा दर्द होने लगता है, तो वो भी इस बात से परेशान होते हैं कि सर अब मैं क्या करूं। तो मैं आपको बता दूं, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जिन लोगों के पैरों में दर्द होता है बहुत ज़्यादा और वो थोड़ा सा भी दौड़ लेते तो घुटनों में भी दर्द होने लगता है, उन लोगों के लिए मैं बता दूं, आप लोग voveran S R hundred M G tablet use करो। Voveran S R hundred M G tablet की वीडियो अगर आपने नहीं देखी है तो आप वीडियो ख़त्म होने के बाद एंड स्क्रीन पर वो वीडियो आ जाएगी, आप देख सकते हो। उसको आपको रेगुलर सुबह शाम खाना है, कम से कम दस दिन तो पहले शुरू के आपको खानी है। फिजिकल से पहले आप खाते रहिए। मान लो आपका फिजिकल तीस दिन बाद है तो आप कभी कभार उस टैबलेट को लो जब भी आपको दर्द महसूस हो तब, और जब आपका फिजिकल नज़दीक आ जाए तो आप रेगुलर सुबह शाम टैबलेट लेना शुरू कर दो, तो आपको ये दिक्कत नहीं होगी। और साथ साथ मैं आपको बता दूं, जिन लोगों को सांस फूलने की दिक्कत होती है, ये एक बहुत बड़ी समस्या है लोगों में कि सांस फूलने लगती है, हम ज़रा सा भी दौड़ते हैं तो, तो उन लोगों को मैं बता दूं, उनको स्टेप बाय स्टेप दौड़ना है। ऐसे नहीं करना कि एक ही बार सोचे कि हम पूरे Running पाँच किलोमीटर या सात किलोमीटर की Running एक बार में पूरी करें, नहीं, उनको स्टेप बाय स्टेप में करना। जैसे आज उन्होंने एक किलोमीटर दौड़ा, सांस फूलने लगी तो आराम कर लिया थोड़ा सा, फिर अगले दिन आप कोशिश करिए कि डेढ़ किलोमीटर दौड़ो। डेढ़ किलोमीटर दौड़ने के बाद अगर आपकी सांस नहीं फूल रही है तो आप डेढ़ किलोमीटर और दौड़ो। तो मतलब धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप बढ़ाना होता है, एकदम से नहीं बढ़ाना होता है। और अगर फिर भी आपको दिक्कत होती है तो आपको duphill tablet लेनी है। duphill tablet की वीडियो अगर आपने नहीं देखी है तो आप वीडियो ख़त्म होने के बाद एंड स्क्रीन पे चले जाइएगा, वहाँ पे आपको वो वीडियो मिल जाएगी। वो आपको सुबह शाम लेना है। जैसा मैंने वोवरान टैबलेट के बारे में बताया उसी तरीके से आपको इसमें भी यूज़ करना है।
सुबह शाम यूज़ करना है। और अगर फिर भी अगर आपको दिक्कत लगती है तो अगर मान लो आपका फिजिकल तीस दिन बाद है तो आपको एक गोली रोज़ खानी है पहले से ही, ताकि आपकी सांस ज़्यादा ना फूले। और जब आपका फिजिकल नज़दीक आने वाला हो, दस पंद्रह दिन रह गया हो, तब आप इसको सुबह शाम के हिसाब से रोज़ लेना शुरू कर दीजिएगा, तो आपकी जो ये सांस की प्रॉब्लम है वो भी सॉल्व हो जाएगी। और अगर किसी को सांस फूलने की दिक्कत भी है और साथ साथ Running करने पर पैर भी दर्द होते हैं, तो उस कंडीशन में मैं आपको बता दूं, आप ये दोनों टैबलेट यूज़ करोगे। दोनों टैबलेट यूज़ करने का जो वो होगा टाइम शेड्यूल जो होगा, वो इन दोनों के बीच में कम से कम एक से दो घंटे का गैप होना चाहिए। सपोज दैट कि अगर आप वोवरान टैबलेट ले रहे हो आठ बजे मॉर्निंग में, तो आपको वो टैबलेट दस बजे लेनी है, यानी duphill tablet आपको दस बजे या फिर नौ बजे के बाद आप ले सकते हो। इस तरीके से आप सुबह शाम के हिसाब से ले सकते हो गैप करके एक से दो घंटे का। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोग जो है कि Running भी कर पाओगे और आपकी सांस की प्रॉब्लम भी नहीं होगी और पैरों में दर्द भी नहीं होगा। और मेरी तरफ से बेस्ट ऑफ लक है। मैं चाहता हूँ कि मेरे जो भी ये वीडियो देख रहे हैं वो सब आ, सफल हों और आगे जो है कि अपनी जर्नी स्टार्ट करें। तो आज के लिए वीडियो इतनी ही। कल फिर मिलूंगा एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। Good bye.